हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम बनाने वाले हैं ईद स्पेशल शीर खुरमा। इसे sevaikikheer भी कहते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये बहुत पसंद आती है। ये बिल्कुल झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। ये शीर खुरमा दूध, ड्राई फ्रूट्स और सेवई से बनकर तैयार होती है, जिसे ईद पर ख़ास तौर पे बनाया जाता है। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ईद स्पेशल शीर खुरमा। तो सबसे पहले मैंने एक बोल में लिया है आधा कप गुनगुना दूध। अब हम इसमें मिलाएंगे एक चौथाई कप milk powder. अब हम एक विस्क से मिल्क पाउडर को दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। गुनगुना दूध इसीलिए लिया है कि मिल्क पाउडर दूध में अच्छी तरह से घुल जाए। तो ये देखिए, मैंने मिल्क पाउडर को दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसे अभी हम साइड में रख देते हैं, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। इसके बाद हम लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई को हम लो फ्लेम में गरम करने रखेंगे और उसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। अब घी को हम मेल्ट होने देंगे। अब यहाँ मैंने कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। यहाँ लिया है मैंने कटे हुए खजूर, चिरौंजी और बादाम लिए हैं कुछ, और कुछ काजू लिए हैं। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे पिस्ता और किशमिश, या फिर आप डेसिकेटेड कोकोनट भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ घी मेल्ट हो गया है। अब हम खजूर के अलावा सभी ड्राई फ्रूट्स को इसमें डाल देंगे। अब हम ड्राई फ्रूट्स को एक मिनट तक भून लेंगे। यहाँ हमें फ्लेम को लो ही रखना है, हमें इन्हें लगातार चलाते हुए भूनना है, नहीं तो ये जल सकते हैं। हमें इन्हें तब तक भूनना है जब तक इनका कलर गोल्डन ना हो जाए या फिर ये थोड़े से क्रंची ना हो जाए। तो ये देखिए, ड्राई फ्रूट्स में हल्का सा कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें इन्हें नहीं भूनना है। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ सेम पैन में अभी भी घी बचा है। अब हम इसमें सेवई भूनेंगे। तो यहाँ मैंने एक चौथाई कप कच्ची सेवई ली है, इसे हम ऐड कर देंगे। अब इसे हम लो फ्लेम में गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। ये कच्ची सेवई है, इसे अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये कच्ची कच्ची लगेगी। और अगर आप भुनी हुई सेवई ले रहे हैं तो उसे आपको सिर्फ एक मिनट तक ही भूनना है। इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है, नहीं तो ये जल सकती है। इसे भूनने में हमें दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। तो यहाँ दो से तीन मिनट बाद सेवई का कलर बदल गया है, ये गोल्डन कलर की हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा लीटर दूध। तो यहाँ कढ़ाई गरम है, दूध को हमें सावधानी से ऐड करना है।
अब हम दूध को सेवई में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे, जब तक कि सेवई अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ देखिए दो तीन मिनट तक पकाने के बाद दूध रिड्यूस हो गया है और सेवैयाँ भी पक गई है। तो सेवई ऐसी ट्रांसपेरेंसी दिख रही है, इसका मतलब ये पक गई है। तो अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे मिल्क पाउडर वाला दूध जो हमने बना के रखा था। मिल्क पाउडर डालने से दूध गाढ़ा हो जाता है और सेवई का टेस्ट बढ़ जाता है। अब यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। हमने जो मिल्क पाउडर डाला था उसमें भी चीनी होती है, तो उसी हिसाब से आप चीनी ऐड करें। चीनी को अब हम दूध में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर और इसे भी हम दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दूध को हम दो मिनट तक और पकाएंगे। तो दो मिनट बाद आप देख सकते हैं दूध रिड्यूस होकर गाढ़ा हो गया है। अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे खजूर और भुने हुए ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैं बचा के रख रही हूँ गार्निशिंग के लिए। साथ ही हम खजूर भी ऐड कर देंगे। अब ड्राई फ्रूट्स को हम दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और एक मिनट और पका लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है टेस्टी शीर खुरमा। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे मैं एक बाउल में डाल रही हूँ। अब हम इसे बचे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल के सजा देंगे। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर फ्रिज में कुछ देर रखकर ठंडा ठंडा भी इंजॉय कर सकते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार शीर खुरमा को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।